तो और दोस्तों कैसे हो यार आप लोग? यार आज है ओसीएम का लेक्चर नंबर कौन सा चल रहा है? लेक्चर नंबर टू। अब मैं आपसे ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि यार कोई भी बच्चा डायरेक्ट लेक्चर नंबर टू देखने नहीं आया है, उसने लेक्चर नंबर वन कंप्लीट करा है और जो भी मेरे एसपी वाले बच्चे हैं उनने एसपी का भी लेक्चर कंप्लीट करा है और जैसे जैसे डालते जा रहे हैं हम, आप उसको देखते जा रहे हो। एंड I hope यार आपको मजा आ रहा है हमारे साथ पढ़ने में और ये जो भी डाउट हो कमेंट सेक्शन आपके लिए उसके लिए बना हुआ है, ठीक है दोस्तों। लेकिन यार मेक श्योर आप लेक्चर नंबर टू आने से पहले लेक्चर नंबर वन आपको पहले कंप्लीट करना है और जो भी लेक्चर वन जिसने अब तक देखा नहीं है, भाई मैं आपसे बीस मिनट बाद मिलूंगा, आपको पहले वन देखना है उसके बाद टू देखना है, वरना आपको समझेगा नहीं चल क्या रहा है ओसीएम में, ठीक है। लेकिन देखो यार अब दोस्तों हमने लेक्चर वन में काफी मजे के साथ ओसीएम का स्टार्ट तो कर दिया था, लेकिन अब दोस्तों टाइम आ चुका है लेक्चर नंबर टू के साथ और यहाँ पे हम यहाँ पढ़ने वाले बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार आए हो तो यार आपको पता है अच्छे से ग्लैंस ले लो हम किस हम किस चीज में है, इस चैनल के रिलेटेड किस टॉपिक्स पर डालते हैं वीडियो। आपको क्या करना है ना, Like share and subscribe अपने दोस्तों के साथ करना है। जो भी नए पर्सन आ रहे हैं उनको बताना है इस चैनल के बारे में, देखो यार ये क्या कर रहे हैं, सबको बताना है, ठीक है। चलो यार दोस्तों अब सीधा अपन चलते हैं अपने सिलेबस पे लेक्चर नंबर टू के साथ, जिसमें पहला है यार दोस्तों बिजनेस ऑब्जेक्टिव। यार दोस्तों देखो यार दोस्तों आप बिजनेस तो कर रहे हो, लेकिन उसका रीजन होगा ना उसके पीछे बिजनेस करने का, या बस ऐसे ही यार मम्मी आज बिजनेस करने का मन है मेरा, आज मैं बिजनेस करूंगा, ऐसा तो नहीं है ना, कुछ उसके पीछे आपका रीजन होगा। अब कोई बच्चा कह रहा है सर रीजन तो मेरा यही है सर, सिर्फ पैसे कमाने, सिर्फ पैसे कमाने अपने को, ठीक है क्या बात है। एक बच्चा कह रहा है सर वहां पे स्क्रीन के अंदर से, सर मुझे तो लोगों की भलाई करनी है। तो यार मेरे भाई आप बिजनेस मत करो यार, फिर तो फिर तो आप करोगे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन खोलोगे आप फिर। अब अब यार ओसीएम वाले बच्चे कह रहे हैं सर ये क्या है, ये तो पहली बार सुना। एसपी वाले बच्चे हमें पता है, हमें पता है, देखा, लेकिन टेंशन ना लो ओसीएम में भी आगे आने वाला है तो तुम भी सीख जाओगे। अब देखो यार उसके बाद इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, आपके बिजनेस के पीछे उसका राज क्या है, कुछ तो रीजन होगा आपने बिजनेस करा है, चलिए जानते हैं। देखो यार पहले तो बिजनेस ऑब्जेक्टिव दो तरह के होते हैं, एक है इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, एक होता है सोशल ऑब्जेक्टिव। इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव में ज्यादातर आपको पैसे रिलेटेड मोटिव होगा, या क्योंकि देखो यार अगर आपको बिजनेस करना है, ये मान लिया जाता है कि यार उसका मेन तो पर्पस प्रॉफिट ही है, उसको पैसे कमाने हैं, अगर वो पैसे नहीं कमाएगा तो बिजनेस चलेगा कैसे। एक बच्चा कह रहा है सर दुआओं से चलेगा, अगर ऐसा चलता तो फिर यार आज तो मैं भी मतलब कहीं होता, है ना। लेकिन नहीं, आपको पैसे भी चाहिए रहते हैं, प्रॉफिट कमाना पड़ता है, तभी आपका बिजनेस एक सक्सेसफुल बिजनेस का टैग मिलेगा। वो टैग चाहिए कि नहीं, चलिए जानते हैं कैसे मिलेगा। पहला है दोस्तों अर्निंग प्रॉफिट। देखो यार ऐसा मान लिया जाता है अगर कोई पर्सन बिजनेस कर रहा है, कोई पर्सन सोच रहा है उसको बिजनेस करने का, वो हमेशा से ये रखता है कि यार उसको प्रॉफिट कैसे जनरेट होगा। अब कुछ बच्चे कह रहे हैं सर वो स्टार्टिंग में तो लॉस बेयर करते हैं, वो क्यों करते हैं फिर? देखो यार वो स्टार्टिंग में लॉस इसलिए बेयर करते हैं क्योंकि वो अपना मार्केट में एक तरीके से एडवर्टाइजमेंट कर पाए, वो थोड़ा बहुत लोगों की भलाई भी हो जाए। और देखो यार आप किसी की हेल्प कर रहे हो, वो आपको हमेशा से याद रखते हैं कि यार ये कितने अच्छे, इनने हमारी हेल्प करी। और जब वो पर्सन पेड बेसिस पे स्टार्ट कर दे, कुछ भी करो, आप लोग उनको हेल्प करते हो कि नहीं, तो कैसा हो गया यहाँ पे प्रॉफिट। ऐसा हो रहा है ना कि वो टेम्परेरी पीरियड में लॉस कमा रहा है, लेकिन इन the end profit उसको फ्यूचर में मे भी मिले, ऐसा भी हो सकता है। अब यहाँ पे देखो यार दोस्तों न्यू कस्टमर्स। अब देखो अगर क्या लिखा है मैंने यहाँ पे, ध्यान से देखना, न्यू कस्टमर्स। अब देखो यार बिजनेस चलाने का है, ऐसा तो नहीं है आप सोचो कि सर मेरे दस दोस्त हैं, वो दस में जो दस मेरे दोस्त हैं ना यार, वो सिर्फ मेरे से ही खरीदेंगे और किसी से नहीं खरीदेंगे, बस उन, वो तो मुझे एक बात बताओ, क्या वो दस लोगों से आपका घर चल जाएगा? और अगर चलेगा भी तो क्या फ्यूचर में चला पाओगे? और फ्यूचर में चल भी गया तो इसकी क्या गारंटी है? आप जितना ज़्यादा पैसे कमाओगे, हमें तो ऐसा लगता है ना यार उतने भी कम है, तो बस वही बात है। न्यू कस्टमर, आपको थोड़े से ही कस्टमर्स में आप खुश हो जाओगे क्या, अरे मेरे दस कस्टमर हो गए हम बहुत खुश हो गए? नहीं ना, हम चाहते हैं यार हमें और लोग आए हमारे पास, हमारी और तारीफ करें, हमारा बिजनेस और ज़्यादा फैले, और ज़्यादा एक्सपांड हो, और ज़्यादा मार्केट में हमारा नाम हो, और ज़्यादा हमें रिकग्निशन मिले, है ना। हम भी तो ये चाहते हैं आप बच्चों का प्यार जो आप हमें बिल्कुल देते हो। उसके बाद दोस्तों इनोवेशन। अब देखो यार बिजनेस कैसे चलता है ना, आप इतना याद रखो, हर दिन सौ बिजनेस बनते हैं तो उसी दिन उसी रात में भी उसी समय सौ बिजनेस बंद भी होते हैं। बिजनेस चलाना या स्टार्ट करना कोई आसान सा काम नहीं है, इसके पीछे बहुत मेहनत लगती है, आप सोच नहीं सकते उतना। लेकिन यार दोस्तों अब आप छोटे नहीं हो, अब इलेवेंथ में आ चुके हो, अब आप अपने सोचने की शक्ति इतना फैलाओ, एक रिसर्च करो यार क्या होता है इस टर्म का। अगर आपको लाइफ में सक्सेसफुल बनना है तो ये बस अब वो समय आ चुका है, स्टार्ट कर दो यार मेहनत करना। उसके बाद है दोस्तों बेस्ट यूज ऑफ रिसोर्सेज। अब कोई पर्सन कहता है सर मेरे पास बिजनेस के लिए ना स्टार्ट के पीरियड में तो बहुत लिमिटेड कैपिटल है, तो क्या मैं बिजनेस स्टार्ट कर सकता हूँ? देखो यार आप बिजनेस ना जीरो रुपीज से भी स्टार्ट कर सकते हो अब, लेकिन अब वो तो आपकी तरीका है, आप कैसे उस चीजों का इस्तेमाल करते हो और एक सक्सेसफुल बिजनेस में उसको कन्वर्ट करते हो, यानी कि best use of resources. Resources यानी कि जितना भी आपके पास सामान है, जितना भी आपके पास मटेरियल है, जितना भी आपके पास सफिशिएंट, आपके पास जो नेसेसरी चीजें हैं, वही सफिशिएंट चीजों से आपने यहाँ आपका बिजनेस था, यहाँ पे दिख रहे हो, हाँ यहाँ आपने यहाँ पहुंचा दिया उतने ही सफिशिएंट चीजों में, वैसा बिजनेस आपको क्रिएट करना है। तो दोस्तों यार देखो यार यहाँ पे हमने समझा economic objective of a business. अब चलते हैं सोशल ऑब्जेक्टिव भी तो है ना यार, वो भी तो करना है, जिसमें पहला है दोस्तों सप्लाइंग क्वालिटी प्रोडक्ट्स। देखो यार सोशल ऑब्जेक्टिव में कैसा होता है ना, यहाँ पे सोसाइटी रिलेटेड रोल आपको ज्यादा प्ले करना होता है। अब ऐसा नहीं ना यार आपका फायदा हो रहा है, आप चल रहे हो अपने ही मस्त में, आप यार लोगों का भी थोड़ा सा भला कर दो। देखो कैसे देखते हैं। सबसे पहला है सप्लाइंग क्वालिटी प्रोडक्ट्स। अब कोई आपका बिजनेस है, आपसे कोई परचेस करने आया है ना, कस्टमर आया आपके पास, आपने उसको कहा ये लो मेरे दोस्त ले लो, क्या क्वालिटी का प्रोडक्ट है, जबकि ये तो सिर्फ आप जानते हो बहुत ही बेकार क्वालिटी का प्रोडक्ट है, बहुत ही चीप क्वालिटी का प्रोडक्ट है, तो यार ये आप गलत कर रहे हो। अगर आप उसको चीप क्वालिटी का प्रोडक्ट दे रहे हो तो उसको बताओ यार देख मेरे भाई ये चीप क्वालिटी का प्रोडक्ट है, अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो। लेकिन आपकी ड्यूटी है, अगर वो पर्सन ये उम्मीद कर रहा है कि हमने क्वालिटी प्रोडक्ट ली है तो ये आपकी ड्यूटी है कि आप उसे एक क्वालिटी प्रोडक्ट दे रहे हो। सर क्वालिटी प्रोडक्ट मतलब कैसा क्वालिटी? अगर आपने बताया कि उसकी कंडीशन बहुत अच्छी है तो उसकी कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, आपने उसके यूजेस के बारे में बताया तो उसके यूजेस वैसे भी होने चाहिए, ऐसा नहीं ना आपने झूठ झूठ कुछ कह दिया, वैसे नहीं। उसके बाद दोस्तों अवॉइडिंग अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस। पहली बार सुना है क्या अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस? बड़ा वर्ड है, काफी बड़ा सा वर्ड, आओ ध्यान देते हैं। तो यार फेयर मतलब क्या? अच्छा काम करना, मन में किसी का बुरा नहीं चाहना और एक अच्छा एक्ट करना, उसको आप फेयर कहते हैं, है ना। Trade, buying and selling types, practice, कुछ करना। अब देखो यार अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस में मतलब कि आपने कुछ ऐसा काम किया जिससे अगले का नुकसान हो, समझ रहे हो, आपने कुछ ऐसा काम किया जैसे अगले का नुकसान हो, आपने क्या जानबूझ के किया होगा, बिल्कुल, तभी तो अनफेयर किया ना। अब देखो यार दोस्तों इसमें कैसा है, आप लोग क्या करते हो ना, ब्लैक मार्केटिंग वाली चीजों में आ जाते हो। उसके बाद कोई गुड्स होती है, कोई गुड्स है, उसकी प्राइस आपको भी पता है पचास रुपए, लेकिन आपके पास कस्टमर आया, आपने उसके पता है क्या किया, चाहिए ना तुझे, तुझे ये गुड्स चाहिए ना, ला सौ रुपए दे। अब कस्टमर कह रहा है सर ये तो पचास का है, आप मेरे से पचास एक्स्ट्रा क्यों ले रहे हो, चाहिए कि नहीं तुझे, चाहिए ना ले ले, नहीं चाहिए बाय। अगर आपके पास मोनोपोली है, मतलब कि सिर्फ आपका राज चलता है, तब तो आप ये कर सकते हो। तो आपको ऐसे नहीं करना है, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस नहीं करना है, आप खुद का प्रॉफिट कमाओ, लेकिन यार थोड़ा लोगों का भी सोचो, अगर लोग नहीं होंगे तो आपका बिजनेस कैसे चलेगा। उसके बाद है दोस्तों एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। अब देखो यार कई सारे बिजनेस होते हैं जिसमें ना यार एक सिंगल पर्सन ही उस बिजनेस को यहाँ से यहाँ ले जाता है, लेकिन ये हर केस में नहीं होता। आप एक्सपांड भी तो करना चाहते हो, तो मे भी ऐसा हो आपको मैन पावर की नीड हो, मैन पावर मतलब आपको एम्प्लॉयज लगेंगे ना यार बिजनेस को और संभालने के लिए, है ना। तो बस वैसे ही आपने कर दी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, मतलब आप तो थे ही, आपने तीन चार लोग और अपॉइंटमेंट कर ली। अब सोचो यार वो तीन चार लोग कितने खुश होंगे, यार हमें जॉब मिल गई, देखा। तो ऐसे एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रही है, जैसे बिजनेस बढ़ रहा है एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रही है, देश का फायदा हो रहा है ना दोस्तों। उसके बाद है दोस्तों देखो यार वेलफेयर ऑफ एम्प्लॉइज। अब देखो यार आपने बिजनेस स्टार्ट किया, आपको लग रहा है यार मैं बहुत अच्छा कमा रहा हूँ, लेकिन आपके जो एम्प्लॉयज है आप उनको यार मतलब अच्छे वर्किंग कंडीशंस नहीं दे रहे हो, या फिर यार उनसे ओवर टाइम करा रहे हो, उनको सैलरी भी कम दे रहे हो, तो ये आपकी ड्यूटी है, वो आपके एम्प्लॉयज है यार, इतना मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, तो उनके लिए थोड़ा आप भी सैलरी थोड़ा और एक्स्ट्रा एफर्ट्स लो, है ना, लेना चाहिए कि नहीं। उसके बाद है दोस्तों helps to solve social problems. देखो यार अपने सोसाइटी में कितनी प्रॉब्लम हो रही है। अब जहाँ का आपका बिजनेस है मे बी ऐसा हो उसका जो सराउंडिंग एरिया है वहाँ पे बहुत सारी दिक्कत हो रही हो, तो ये आपकी ड्यूटी होती है। क्योंकि देखो यार अब सोसाइटी में आपके क्या होता है ना, काफ़ी ज़्यादा किसी का सक्सेसफुल बिजनेस है तो जो छोटे बच्चे होते हैं ना वो उनको एज अ रोल मॉडल देखते हैं, समझ रहे हो कि नहीं। आप किसको रोल मॉडल समझते हो जरा कमेंट सेक्शन में बताना, लेकिन आप देखते हो कि नहीं, अगर यही रोल मॉडल आपके सोसाइटी में आकर कुछ अच्छा काम करेंगे तो आपके लिए उनके बिजनेस रिलेटेड कितनी रिस्पेक्ट हो जाएगी, होगी कि नहीं। उसके बाद दोस्तों contributing to the welfare of the society. अब देखो यार आपने बिजनेस किया, आप अच्छे खासे पैसे कमाए, आपका बहुत अच्छा नाम है सोसाइटी में। अभी आपकी ड्यूटी होती है कि जो भी थोड़े से lower caste, lower caste in the sense वो इतना अर्न नहीं कर पा रहे या फिर उनके पास इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही है, तो ये आपकी ड्यूटी होती है आप उन्हें डोनेशंस दो, उन्हें आगे लाओ। एक जो टैलेंट है जो हिडन है एकदम, जिसको कोई जानता नहीं है, उस टैलेंट को आपको अप्रिशिएट करना चाहिए और एज अ बिजनेस आपका भी तो नाम होगा ना यार इनडायरेक्टली, ठीक है दोस्तों। तो देखो यार मेरे भाई जो ये था बिजनेस ऑब्जेक्टिव जो कि एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक बिजनेस के सक्सेसफुल होने में।
उसके बाद यहाँ पे हमने समझा इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, हमने सोशल ऑब्जेक्टिव भी समझा, एंड आई होप यार आपको दोनों भी जो टॉपिक है बहुत अच्छे से समझे होंगे। और यहाँ तक जो भी बना है आपको मेक श्योर करना है पूरी वीडियो जो एंड तक देखनी है, ठीक है, मिड वे में आपको जाना नहीं है। और अगर इसमें कुछ डाउट है कमेंट सेक्शन यार मेरे लिए थोड़ी है, आपके लिए है ना। और बाकी आप मुझे इंस्टा पे भी टेक्स्ट कर सकते हो। तो एंड आई होप आपको ये एकदम क्लियर है ना। लेक्चर नंबर टू देख रहे हैं, कोई बच्चा सो गया बोले हो गया क्या, नहीं नहीं भाई लेक्चर नंबर टू देख रहे। आओ चलो स्टार्ट करते हैं अगले टॉपिक से। अब अब बोलोगे सर आप तो खून है, आप तो खून हो गया, किसका खून है ये? <laughs> अरे बताते हैं। देखो यार next topic, role of profit in business. अब यार आप लोग सोच रहे होंगे सर ये प्रॉफिट ये क्या होता है यार, मैं जिससे सुनूं कहता प्रॉफिट हुआ क्या, हुआ कि नहीं। अब देखो यार कैसा होता है ना, अगर तुमने कुछ समझो यार, मैं तुम्हारा जो सर है, कौन मेरा नाम गौरव सर, ठीक है। अब मैंने ना कुछ चीज़ ना मैंने मेरे फ्रेंड से परचेस करी थी फिफ्टी रुपीज़ में, वही मैंने आपको सेल कर दी हंड्रेड रुपीज़ में। मैंने कितने में खरीदा पचास, मैंने आपको कितने में बेचा हंड्रेड। तो गौरव सर का यहाँ पे एक्स्ट्रा पैसा उनको कितना मिला पचास रुपए। तो ये जो पचास है ये मेरा प्रॉफिट है। अब यही प्रॉफिट, इसको प्रॉफिट कहते हैं ना, जो एक्स्ट्रा मनी आपके पास बच जाता है जब आप बाइंग एंड सेलिंग करते हो। अब ये जो एक्स्ट्रा मनी है इसको हम कहते हैं प्रॉफिट। अब ये जो प्रॉफिट है, मैंने जो आपसे एक्स्ट्रा फिफ्टी रुपीज कमाए, बिजनेस तो भी चलाना है ना, तो ऐसे ही तो चलाऊंगा। अब आओ ना यार दोस्तों, अब बात करते हैं प्रॉफिट की। बाकी आपको यहाँ पे जो हमने लिखा है उस पर भी ध्यान देना है, ठीक है। अब देखो यार दोस्तों, प्रॉफिट बिजनेस का मेन मोटिव, इसके बिना तो चलेगा नहीं। जैसे मैंने आपको बताया था, एक बच्चा कह रहा था सर मैं तो लोगों की भलाई करना चाहता हूँ, प्रॉफिट में क्या रखा है यार, मेरा बिजनेस तो लोगों की दुआओं से चल जाएगा। अगर <laughs> ऐसा होता तो यार मैं भी आज बिजनेस खोल के बैठ जाता। लेकिन अगर कोई मेरा बच्चा अगर बिजनेस करना चाहता है तो ऑब्वियसली मेन मोटिव तो उसका पैसा ही है, लेकिन अगर कोई सोसाइटी के वेलफेयर के लिए भी काम करना चाहता है तो वो एनपीओ खोलेगा, जिसका बात करें कि टेंशन ना लो, सब आगे ही है। अब दोस्तों आओ ना यार प्रॉफिट पे आते हैं अपन, तुम्हारा फेवरेट प्रॉफिट टर्म है ना। अब इसमें पहला है रिटर्न टू इन्वेस्टर। अब देखो यार कैसा है ना, बिजनेस है, ऐसे तो काफी लोग होते हैं जिनके पास फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छा है, तो वो क्या करते हैं, वो खुद के पैसे से ही एक बिजनेस पूरा ओपन कर देते हैं। लेकिन ऐसा हर केस में तो नहीं होता। अगर आपको एक्सपांड करना है, आपको मतलब और चीज़ों में भी एकदम एक्सपांशन करनी है, मतलब आपका बिजनेस ये भी कर रहा है, आपका बिजनेस इसमें भी, इसके इसमें भी है, ऐसे काफ़ी सारी फील्ड्स है। अब ये फील्ड्स को आप कैसे कैप्चर करोगे, लोगों से पैसा भी तो लोगे, थोड़ा सा इन्वेस्टर्स है ना। अब ऐसे भी लोग होते हैं जिनके पास बिजनेस का आइडिया तो है लेकिन पैसा नहीं है, तो ये लोग क्या करते हैं, ये जो लोग होते हैं ये क्या करते हैं ना, ऐसे लोगों के पास जाते हैं जो फाइनेंशियली बहुत ही अच्छे कंडीशन में है ना, तो फिर वो अपना आइडिया बताते हैं, उन्हें कहते हैं सर आप हमारे बिजनेस में इन्वेस्ट करो ना, हम आपको अच्छा प्रॉफिट देंगे। तो बस वही प्रॉफिट रिटर्न टू इन्वेस्टर। अगर कोई बिजनेस, अगर कोई पर्सन आपके बिजनेस में पैसा डाल रहा है तो उसको बदले में भी तो कुछ मिलना चाहिए। बदले में क्या दोगे, प्रॉफिट दोगे। अगर आप बिजनेस कर रहे हो, प्रॉफिट कमाओगे तभी आपको लोग पैसा देंगे ना। अगर आप बिजनेस कर रहे हो और लोगों की भलाई कर रहे हो तो वो अलग टर्म हो जाता है। लेकिन आप बिजनेस कर रहे हो तो आपसे ये मान लिया जाएगा कि यार आप मुझे प्रॉफिट दोगे, भले ही कुछ टाइम तक आप मुझे लॉस दे रहे हो लेकिन जल्द ही प्रॉफिट दोगे, तभी तो आप में लोग इन्वेस्ट करेंगे, नहीं तो क्यों करेंगे। उसके बाद है दोस्तों रिसर्च एंड डेवलपमेंट। अब देखो यार आजकल ना टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ रही है। बिजनेस करने से पहले लोग अपने कस्टमर को जानते हैं। बिजनेस करने से पहले उसकी एडवर्टाइजमेंट जो होती है, एडवर्टाइजमेंट करते हैं ना अपन टीवी में देखते हैं, एड्स वगैरह आते हैं, तो यार वो करने से पहले सब जो टीम होती है बिजनेस वाली, वो लोग सोचते हैं अगर हम एडवर्टाइजमेंट ऐसा करें, मतलब कैसा, वो रिसर्च कर रहे हैं ना, रिसर्च कर रहे हैं कि नहीं, उस चीज़ को डेवलप करते हैं। तो इस चीज़ को कहते हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट। वो बिजनेस वाले इतना डेवलप करते, इतना रिसर्च करते हैं सो that आपके पास एक अच्छा प्रोडक्ट आए, वो आपको इन्फ्लुएंस कर सके कि आप उनका प्रोडक्ट परचेज करो। अब आपने उनका प्रोडक्ट परचेज करा तो उन्हें क्या होगा, प्रॉफिट। ठीक है, चलो आओ उसके बाद है ग्रोथ एंड एक्सपांशन। अब जैसे हमने बात करी थी यार बिजनेस हम स्टार्ट तो कर सकते, लेकिन हमें सिर्फ इतना सा बिजनेस नहीं, हमें इतना बिजनेस करना है, लेकिन उसके लिए क्या लगेगा, भगवान की दुआ नहीं मेरे भाई, उसके लिए पैसा लगेगा, है ना। भगवान की दुआ तो ऑफकोर्स लगेगी, मम्मी का प्यार भी लगेगा, लेकिन साथ ही साथ पैसे भी लगेंगे, नहीं तो देखो यार ग्रोथ एंड एक्सपांशन तो तुम कर लोगे, लेकिन पैसा भी तो चाहिए। पैसा ही इन द एंड सब कुछ है। पैसा भी कैसा, आप लॉस वाला पैसा नहीं, प्रॉफिट, समझ रहे हो कि नहीं, तभी आप आपके बिजनेस को एक्सपांड कर पाओगे, है ना, क्योंकि यार पैसे लगेंगे तभी तो आप परचेज एंड सेल कर पाओगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इंक्रीज एफिशिएंसी। देखो यार अगर आपका बिजनेस पहले कुछ प्रोडक्ट में डील करता था और इतना क्वालिटी वाले प्रोडक्ट प्रोवाइड नहीं कर पाता था, आपको भी पता था, लेकिन आप चाहते थे यार मेरी जो क्वालिटी है प्रोडक्ट की ये थोड़ी सी लो है, मैं चाहता हूँ एक दिन मैं मेरे अपने कस्टमर्स को इतना अच्छा प्रोडक्ट दूँ, वो भी कम प्राइस में, कि वो मुझे बहुत अप्रिशिएट करे, वो लोग मेरे को मतलब रेस्पेक्ट करेंगे, मेरे एक लीडिंग रोल प्ले करूंगा मैं अपने बिजनेस के फील्ड में। आपका किसी का मन होगा, ये तभी होगा जब आप आपकी एफिशिएंसी इंक्रीज कर रहे हो। ये इंक्रीज कैसे होगी, कैसे होगी, इन द एंड प्रॉफिट से ही होगी ना। अब कोई बच्चा कह रहा है सर हमारे तो प्रोडक्ट भी अच्छे नहीं है, और फिर अगर मैं इंक्रीज करने की बात करूँ तो कैसे होगा? आपको प्रोडक्ट को मेहनत करना पड़ेगा और उस प्रोडक्ट को बेटर करने के लिए आपको इन द एंड पैसे चाहिए, है ना दोस्तों। अब बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट की, जिसमें है मीन्स ऑफ लाइवलीहुड। अब देखो यार कैसा है ना, अगर कोई पर्सन बिजनेस स्टार्ट करता है और ऐसा भी हो सकता है उसको स्टार्ट में लॉस हो, तो यार वो लॉस को वो बचाने के लिए ऐसा हो सकता है कि वो जितनी कोशिश करे वो उतनी चीज़ें नहीं करता। जैसे वो अपना जो उसके पास जो लिमिटेड अमाउंट ऑफ मनी है उस मनी को बहुत सोच समझ के यूज़ करता है। काफ़ी सारी मीटिंग्स कैंसिल कर देता है जहाँ पे उसको पता है यार यहाँ जाऊंगा ना मेरा खर्चा बहुत हो जाएगा, नहीं जाता हूँ, बिजनेस में ऑलरेडी पैसे नहीं है। लेकिन जब आपके पास प्रॉफिट आ गया है, है ना, प्रॉफिट आ गया, आप आपके एडवर्टाइजमेंट को और अच्छा कर सकते हो। आप आपकी एडवर्टाइजमेंट सिर्फ टीवी पे भी नहीं जब बल्कि सोशल मीडिया पे भी एडवर्टाइज कर सकोगे। ये तब कब होगा जब आपके पास एक अच्छा प्रॉफिट हो, आपका बिजनेस एक अच्छा प्रॉफिट रेवेन्यू अर्न कर रहा है, तभी आप ये सब चीजों में एक्सपांशन कर सकते हो ना। उसके बाद है दोस्तों रिवॉर्ड ऑफ रिस्क। देखो यार बिजनेस में ना ऐसा नहीं है आपने बिजनेस खोला आपका बिजनेस हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होगा, नहीं, क्योंकि आपको भी पता है दिन में सौ बिजनेस बनते हैं, सौ बिजनेस बंद होते हैं और सौ बिजनेस नए और आते हैं।
इतना कंपटीशन है कि यार आपके जो गुड्स आप प्रोड्यूस कर रहे हो, उसके भी बहुत सारे सब्सटीट्यूट्स बन जाते हैं। मतलब समझ रहे हो, दिन भर दिन क्या होते जा रहा है, एकदम डेवलपमेंट से डेवलपमेंट। हर बंदा अपने नेशन में इतना टैलेंटेड है कि आप सोच नहीं सकते, ये तो आपको भी पता। और जो ये वीडियो देख रहा है, आप भी बिल्कुल टैलेंटेड हो, कोई टेंशन ना लो, ठीक है। तो कैसा ना यार, रिस्क कितना होगा आप सोच सकते हो। अब इस रिस्क का आपको रिवॉर्ड भी मिलना चाहिए। रिवॉर्ड कैसे मिलेगा? आप इतनी मेहनत कर रहे हो, इन द एंड आपको सक्सेस मिलेगी। मे भी थोड़ा सा टाइम ले रहा है आपकी सक्सेस, लेकिन मिलना तो पक्की है, है ना। मेहनत करते रहना इन द एंड. देखो यार, बिजनेस भी हमें सिखा रहा है क्या करना चाहिए, मेहनत करना चाहिए, तो अब आपको उसका रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है। उसके बाद सातवां पॉइंट वो है सर्वाइवल। देखो यार, बिजनेस में इतनी कॉम्पिटिशन है, है ना, तो उस कॉम्पिटिशन को आपको अगर उभर के आना है, उस कॉम्पिटिशन को फाड़ कर आपको एकदम टॉप पे आना है, कैसे आओगे? बिजनेस में अगर आपके प्रॉफिट है तो ही ना, आपको सर्वाइवल भी तो करना है। ऐसा नहीं बिजनेस खोला कोई बात नहीं सर, कोई बच्चा कह रहा है स्क्रीन के अंदर से सर मैं ज्यादा प्रॉफिट अर्न नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ थोड़ा सा ही अर्न करूंगा और अपना बिजनेस चलाऊंगा। नहीं मेरे भाई, एक टाइम ऐसा होगा कि आपके लॉस बहुत ज्यादा बढ़ते जाएंगे और आपका सर्वाइवल करना भी मुश्किल हो जाएगा, और जो भी आपके कॉम्पिटिटर्स, कॉम्पिटिटर्स होंगे वो ये चीज का एडवांटेज लेंगे और आपको इस बिजनेस से बाहर ही निकाल देंगे, ऐसा भी हो सकता है। वाइडर, मैंने आपको कहा क्या था, अभी आप छोटे ने बच्चे नहीं हो, अभी आप इलेवेंथ में आ चुके हो, एकदम वाइडर टर्म से सोचो, है ना दोस्तों। तो कैसा सर्वाइवल, सर्वाइवल हमें बिजनेस में टिके रहना है, भले ही हम लॉस आज खा रहे लेकिन हम यहाँ से छोड़ के नहीं जाएंगे, हमारे बिजनेस को हम एकदम सक्सेसफुल बना के जाएंगे। तो कैसे बनाओगे अगर तुम्हारा बिजनेस प्रॉफिट अर्न कर रहा है, है ना दोस्तों। तो यार देखो यार, अब इसी के साथ हमने हमारा रोल ऑफ प्रॉफिट, मतलब हम जो प्रॉफिट का रोल है बिजनेस में कितना इंपॉर्टेंट है, अब ये फिलहाल हमने ये समझा। और अब समय आ चुका है इस लेक्चर को यहाँ पे ही एंड करने का और अब सभी को अलविदा कहने का। लेकिन दोस्तों यार, ये वीडियो तो यहाँ पे एंड हो जाएगा, लेकिन आज हमने जो भी सीखा ये आपको क्या करना है, रीड करना है, समझ के लेना है, और जो भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में लिखना है। यही नहीं यार दोस्तों, अगर लेक्चर नंबर टू है, लेक्चर नंबर वन में भी कोई डाउट है, आप उस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, है ना दोस्तों। और अब इन द एंड यहाँ पे जो लिखा है Like share and subscribe, ये तो आपने करना ही है, और अगर नहीं करा है तो यार अब, अब कर दो यार, कौन सा लेट हो गया। अब देखो यार, मुझे वैसे Instagram पे मैसेज आता है एक पर्सन का, एक स्टूडेंट का मैं कह सकता हूँ, हमारे जो स्टूडेंट जी है वो कह रहे थे सर मेरे फ्रेंड्स लोग पता है क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे यार हम अभी ना वीडियो नहीं देखेंगे, हम बाद में देखेंगे, क्योंकि यार अभी तो कॉलेज भी स्टार्ट नहीं हुई है। तो यार आप गलती क्यों कर रहे हो, आप उन्हें बताओ कि यार मेरे भाई देख, तुझे सिर्फ दिन का कितना देना है, दिन का थर्टी मिनट्स देना है ना, थर्टी मिनट्स में क्या हो जाएगा, तू जब खाना खा रहा है तब देख ले, लेकिन स्टार्ट टू एंड पूरी देखनी है, है ना। तो चलो यार, लेकिन आप दो, आपके दोस्त लोग अगर गलती कर रहे हैं तो उन्हें एक बार समझाओ, दो बार समझाओ, तीन बार समझाओ, नहीं समझते कोई बात नहीं, आपको समझ के लेना है। जिस दिन जो सिखाया उस दिन वो आपको पढ़ के रखना है, है ना। क्योंकि यार देखो यार, दिन भर से स्टार्ट करो, आधा घंटा ही तो पढ़ना है, थोड़ी ना मैं आपका दिन भर मैं आपको कह रहा हूँ नहीं बच्चों आना है आपको छह घंटा पढ़ना है, ऐसा तो मैंने कहा नहीं, है ना दोस्तों। तो चलो यार फिर इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलेंगे अगले लेक्चर में ओसीएम के साथ, और जो बच्चे मुझे एसपी में देखने वाले आपको भी मिलेंगे एसपी के लेक्चर के साथ। और मैं उम्मीद करता हूँ आप स्टार्ट टू एंड अच्छे से देखते हो, और आपको ऐसा नहीं कि सिर्फ एक बार देखा, आपने दो तीन बार भी देखा कोई बात नहीं, आपको और अच्छे से सब आ जाएगा, है ना। तो चलो फिर यार चलता हूँ, मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में, और I hope यार आपने एंजॉय करा पढ़ते वक्त। चलो फिर दोस्तों।